Good morning students, आप सभी का स्वागत है आज के The Hindu Editorial discussion में और आज हम discuss करेंगे बहुत ही important editorial पर उससे पहले देखेंगे हम कुछ current affair के question जो की कल के news paper पर based है अगर आपको इनके answer पता है तो आप comment box में comment कर सकते हैं नहीं तो वीडियो के end तक रुके हम इन्हें वीडियो के end में अच्छे से discuss करेंगे सो आज का discussion स्टार्ट करते हूँ सबसे पहले देखेंगे हम ये वाला editorial सो basically जैसे आप सभी को पता है कि इंडिया में general election होने वाले हैं 2024 so इस editorial में basically जो हमारी UPA government थी और जो हमारी NDA government है इन दोनों के बीच में comparison किया गया है UPC perspective से ये जो comparison है ये important नहीं है लेकिन क्या चीज़ important है वो ये कि ये दोनों जो government थी ये खुब सारी schemes लेके आई थी welfare schemes लेके आई थी तो इसके बारे में यहाँ पर कुछ discuss किया गया है कि जो welfare scheme लेके आई थी scheme तो बहुत सारी थी लेकिन उनके अंदर जो budget allocation था वो कही ना कहीं वहाँ पर इस government ने कंजूसी करी जैसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि जो share था वो gradually decline हुआ है 2014 से 2018-19 में GDP में कि जो share हम contribute करते हैं अपनी schemes के अंदर welfare schemes के अंदर वो जो है contribution वो कहीं ना कहीं decline हुआ है भले schemes कितनी भी आई हो लेकिन budget वहाँ पर कम हुआ है इस चीज़ को इस editor में point out किया गया है और basically इसमें बोला गया है कि जो हमारी government है नहीं वाली जो government है इसने सिर्फ name change करा है scheme का ऐस सच कुछ नहीं करा जो पहले scheme थी हमारी वो ही scheme अभी तक है तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर discuss की गई है और end में यहाँ पर discuss किया गया है कि union government जो हमारी center government है इस से जादा उसी scheme के अंदर state government जादा allocate करती है जैसे यहाँ पर example भी दिया गया है कि जो center है उसका contribution जो social security pension scheme होती है उसमें 200 रुपए पर मंत ही अटकावा है वहीं पर stagnated है इससे बढ़ाया नहीं है हमारी union government ने लेकिन state में state में क्या है कि उडिसा तमिलाडुगा यहाँ पर example लिया गया है कि maternity relief provide किया जाता है pregnant women को तो center की scheme है प्रधान मंतरी मातुर्त वंदना योजना इस वंदना योजना के अंदर 5000 से लेके 6000 तक का benefit दिया जाता है maternity जो women होती है उसको लेकिन जो government है state government यहाँ पर state government की बात हो रही है वो 10,000 से 18,000 तक इसका benefit दे रही है तो यहाँ पर editorial में साफ साफ देख रहा है कि जो welfareism होता है वो state government जाधा कर रही है और जो center government है वो scheme पर scheme लेके आ रही है लेकिन वहाँ पर जो budget allocation है वो बिल्कुल भी बढ़ नहीं रहा है और यही UPSC का जो aspirant है वो problem face करता है starting में क्योंकि जब वो पढ़ता है तो उसको लगता है कि government schemes तो बहुत लेके आ रही है लेकिन इसका कुछ change दिखने को नहीं मिल रहा तो उसका जो change नहीं दिखता उसका बहुत बड़ा reason क्या है जो budget होता है उसको ही वो नहीं बढ़ाते तो यही इस editorial में basically motive है discuss करना हमारा next हम देखते हैं येवाला editorial ये भी basically politics से related है BJP का manifesto है उसके बारे में discuss किया गया है next हम देखते हैं येवाला editorial तो यहाँ पे करनाटका के अंदर politics discuss की गई इसको भी हम discuss नहीं करेंगे next है येवाला editorial ये editorial important है इस editorial में क्या discuss किया गया है कि आपको पता है कि digital personal data protection act है वो आ चुका है अगल 12-23 में so ये जो protection act है dpdp ये जो protection act है data protection जो act है ये जो free speech होती है journalist की उस पे कही न कहीं कर्ब लगाता है ये चीज यहाँ पे discuss की गई है बहुत ही important editorial है in-depth analysis किया गया इसके अंदर data protection act का इसको हम अच्छे से discuss करेंगे next हम देखते हैं ये वाला editorial तो आप सभी को पता है कि हमारा जो first जो winter expedition था आर्टिक में वो हमारा complete हो चुका है तो इस editorial में discuss किया गया है इन सब चीज़ों को यहाँ पे discuss किया है तो इसको हम अच्छे से discuss करेंगे next हम देखते हैं ये वाला editorial तो ये basically data point है important होता है यहाँ पे क्या discuss किया है कि जो aviation sector है वो global में CO2 emission में कितना contribute करता है तो यहाँ पे बता है कि globally aviation sector जो है वो 2.5 परसेंट जो है contribute करता है globally CO2 emission में तो आपको यहाँ पे एक चीज़ समझने की जुरुत है वो क्या कि जो हमारा aviation sector है ये world level की बात और ये ठीक है aviation sector 2.5 परसेंट contribute करता है CO2 emission में लेकिन अभी तक जो हमारे पूरे वर्ल्ड में 100 परसेंट लोग जो है एर से travel नहीं करते यहाँ पे बताया कि study में पाया कि सिर्फ 10% जो लोग है वो travel करते है airline से तो यहाँ पे एक चीज़ discuss की गई है जो बहुत ही important है वो क्या कि अगर क्योंकि जैसे आप सभी को पता है सभी पूरे world में हर लोग को economic status बढ़ रहा है हर चीज accessible होती जा रही है तो जैसे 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 aviation sector accessible हो पाएगा उन पूर लोगों के लिए तो क्या होगा यह emission है यह और बढ़ेगा और जो global warming और contribute करेगा वहाँ पे तो यह angle यहाँ पे discuss किया गया है जो बहुत ही important है इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखना और as such इस editorial में और कुछ ऐसा नहीं है तो आज का अपना discussion हम start करते हैं तो आप इस editorial को GS paper 2 के governance वाले topic से relate कर सकते हैं तो discussion start करते हैं जैसे आप सभी को पता है कि अगस 2023 के अंदर इंडिया में हमारा जो first comprehensive data protection जो law है वो आ चुका है अंडर digital personal data protection act 2023 जो यह जो law है हमारा data protection law इसके अंदर जो basic tenets है वो क्या कि यह base है किस पे users consent में कि अगर आपका personal data है किसी वो access करना है तो आपकी consent वहाँ पे main है important है तो basically इसमें basic जो rights है जिन पर ध्यान दिया गया है वो क्या कि access करे तो आपकी consent से करे अगर आप चाहते हैं कि वो जो data है वो erase कर दे तो वो भी इस protection act के अंदर provide किया गया है और कुछ complication है कुछ obligations है जो companies के उपर लगाए गई है तो यहाँ पर इस editorial में discuss किया गया है लेकिन यह जो act है यह impact करता है free speech किसकी journalist की तो यहाँ पर editorial में इतना बड़ा question उठाया गया है कि जो personal data act है जिसमें consent जो है user consent जो है basic tenets है इसके बाद यह कैसे free speech को hamper करता है हमारी journalist की यह बहुत बड़ा question है जो इस editorial में raise किया गया है इसका answer हमें find out करना बहुत जादा important है कि कैसे कर रहा है यह सारी चीज़े जो personal data act है कैसे यह साही चीज़ कर रहा है कैसे emper कर रहा है free speech को तो यहाँ पर discuss किया गया है इस editorial की let's say example दिया गया है कि अगर कोई member of parliament है कोई journalist किसी member of parliament के उपर नजर रखता है उसकी personal activities के उपर कि वो कैसे traveling करता है अपने business के लिए कहां उसका investment है कितना उस पे financial output है कितना उस पे financial income है उसकी तो यह जो सारी चीज़ें है यह public domain में तो available न लगाएगा यहां से information लेगा वहां से information लेगा collect करके वो पूरा thesis बनाएगा अपना कि यह जो MP है member of parliament है वो क्या है एक corrupt आदमी है क्योंकि उस पे उसकी आय से जादा income है अब अगर वो इस story को publish करना चाहेगा newspaper के अंदर तो उसके लिए भी उस MP की consent लेनी पड़ेगी under this act क्य क्योंकि वो जो data उस journalist ने collect करा है वो क्या है उसका personal data है MP का उस member of parliament का personal data है भली वो corrupt हो लेकिन फिर भी उसका personal data है उसके लिए उसको वहां से consent लेनी पड़ेगी और let's say अगर उसने consent ले लिए और publish कर दिया उसके बाद भी अगर MP बोलेगा कि इसको हटाओ newspaper में इसको newspaper से हट इसको हटाना पड़ेगा तो यहां पे discuss किया गया है कि generally क्या होता है कि कि किसी भी country में data protection जो law होता है वो generalist activity को क्योंकि generalist क्या होता है निस्पक्ष काम करता है वो fair काम करता है तो generalist activity को जो है data protection law से exempt किया जाता है लेकिन हमारा जो act है 2023 का इसके अंदर जो protection है उसके अंदर उससे generalist को exempt नहीं किया गया यही जो main point है इस editorial में discuss किया गया है तो यहां पे आप सोच सकते हैं कि यह किसकी protection के लिए है हमारे data हमारा जो personal data है उसकी protection के लिए है या फिर जो MPs, MPLs, जो ministers है उनके personal data के protection के लिए है तो यह बहुत ही important चीज है जो यहां पे discuss की गई है तो यहां editorial में discuss किया गया है कि यह जो हमारा media है fourth pillar जिसे कहते हैं Indian constitution का हमारा fourth pillar है यह जो media है free press तो यह क्या करता है यह state को accountable ठहराता है यह accountability तो है जो हमारी democracy को democracy बनाती है अब यह जो fourth media है इसी का तुमने जो pillar है उसको तो personal जो आदमी है let's say इस case में हमारा MP है वो अब इस act के through तुम्हारा जो fourth pillar है उसका जो independent work है उसको hamper कर सकता है तो कहीं न गहीं यह जो act है यह fourth pillar को क्या कर रहा है hamper कर रहा है state को accountable ठहराने से रोक रहा है तो यही चीज इस editorial में discuss की गई है और इस editorial में फिर discuss कर रहा है कि यह ज जब यह law आया था तो open and transparent ऐसा दिखाया गया था public consultation के लिए लाया था तीन separate draft आये थे इस data के release करे ते government ने कि public क्योंकि क्या होता है कोई भी जो law आता है तो democracy में क्या होता है हमारी इंडिया में especially यह होता है कि जब law आता है law drafting stage में होता है law अभी जो act है वो bill है बिल जब आत बाद वो क्या होता है उस comment को imply imply किया जाता है public domain में फिर रखा जाता है यह सारी चीज़े होती है तो यहाँ पर discuss किया गया है कि तीन separate draft आये थे इस data protection law के public consultation के लिए रखा गया था लेकिन जो भी comment receive हुए इस draft में वो public domain में release ही नहीं करे गए तो आप खुद सोचिए कि जो comment पता ही नहीं चला कि जो basically stakeholder कोन है हम ही तो है हमें पता ही नहीं चला कि जो draft है इसमें कमिया क्या है क्योंकि जब कोई comment करेगा उस comment को तुम public domain में रखोगे तब तो पता चलेगा कि इसमें क्या कमिया है क्योंकि हमारा आम आदमी है वो तो यह जो बड़े-बड़े laws होते है complicated होते हैं इनको analyze का हम कर नहीं पाते है उस level पे तो यहां पे discuss किया गया है है hittorial में कि इसको public domain में ही रखा तो जो stakeholders है real stakeholders उनको पता ही नहीं चल पाया कि actual में यह चीज क्या है लेकिन इस hittorial में discuss किया गया है कि उस जो town hall में meeting होई थी जहां से feedback लिए गया है वहां पे यह च कर रहा है तो यहां पे end में आता है कि अब solution क्या होना चाहिए कि अब यह data यह जो protection act है वो तो आ चुका है अब हमें solution find out करना है तो solution भी इस editorial के end में बता रखा है conclusion में क्या बता रखा है कि under act कि यह जो data protection act है इसी के अंदर ही central government को power दे रखी है कि वो किसी भी data processor को इस case में ह कि government को अपनी इस power का use करते वे under the act जो journalist है उसको exempt करना चाहिए ताकि जो हमारा fourth pillar है वो अच्छे से काम कर सके और state को accountable ठहरा सके तो यही सारी चीज़ इस editorial में discuss की गई है जो हमारे लिए जानना ज़रूरिया है कि जो हमारा act है वो उसमें कमिया क्या है कि कर क्या रहा है वो act UPSC Prospective से बहुत जादा important है अब move करते हैं अपने next editorial की तरव आप इस editorial को GS paper 2 के bilateral relation से relate कर सकते हैं तो discussion स्टार्ट करते हैं जैसे हम सभी को पता है कि इंडिया ने इस बार इस March 2024 में अपना जो first expedition था, experience था Arctic में, Arctic winter में वो पहली बार successfully end किया है तो यहाँ पे आपके लिए जा research station है कहां पे सालवाबाड, Norway में, Himadri उसका नाम है और station को क्या कहते है, International Arctic Research Base, यह जो हमारा इंडिया का base है, यहाँ पे पहली बार हमने March 2024 में अपना जो expedition था, winter का, वो complete करा, so अभी तक जो इंडिया था, वो winter में वहाँ जो research करा हमने, उसको करने के लिए agree नहीं होता था, तो इस बार यहाँ पे editorial में discuss किया गया है कि अब ऐसा क्या change हुआ है वहाँ पे, कि इंडिया ने पहला step उटा है, कि winter में हमने वहाँ पे experience करा है, Arctic में, तो discuss किया गया है कि change, क्या क्या चीज change हुई है, कि Arctic जैसे आप सभी को पता है, climate change हो रहा है, global warming हो रही है, तो जो Arctic हमा ना consequences, climate change का जैसे monsoon पे हमारे effect पड़े, यह सारी चीज़ें हमें देखने को मिल सकती है, इसकी वेए से हमारा जो interest है, winter में भी अब Arctic में उजागर हुआ है, इस चीज़ को यहाँ पे discuss किया गया है, next यहाँ पे discuss किया गया है, कि जैसे जैसे global warming हो रही है, नए-नए sea roots खुल रहे हैं, तो उसके लिए भी नया sea root खुल रहा है, Arctic sea root खुल रहा है, उसके लिए भी हमारा जो interest है, वहाँ पे हुआ है, क्योंकि हमारा जो cost होगा, shipping का cost होगा, कि हमें अगर किसी अपने माल को समुदरी रास्ते से युरोप में भेजना है, तो हमारा जो long route है, basically हम मुझ से adopt करते हैं, जैसे आप सभी कोता है, Middle East में वहाँ पे problem चल रही है, तो अब वहाँ से नाज लेके, हम Cape of Town से लेके जाएंगे, अफरीका के एकदम southern point से, तो वहाँ से हमारा जो expenditure होगा, cost होगा, वहाँ से कहिना कहीं बढ़ जाएगा, तो जो नए sea root खुल रहे है, उसकी वे स क्या होगा, जो हमारा cost होगा, जो हमारा fuel होगा, और जो security मिलती है हमारे product को, वो कहीना कहीं अच्छी होगी, तो ये भी एक हमारा interest हमाँ पे अरोज होगा, तीसरा यहाँ पे discuss किया है कि geopolitics, geopolitics में क्या हो रहा है, कि China का भी जो interest है, वो Arctic reason में बढ़ता जा रहा है, कि यहाँ यहाँ पे discuss किया गया, tutorial में कि Russia ने decision लिया था, कि China को वो northern sea route access provide कराएगा, expand करेगा उसका, तो ये कहीना कि India के लिए क्या है, चिंता की बात है, इस चीज़ को tutorial में discuss किया गया है, तो हमने तीन dimension देखी, क्यों हमारा जो interest है, वो वहाँ पे बढ़ रहा है, next यहाँ पे discuss किया 1920 से है, इंडिया ने सबसे पहले 1920 में पैरिस में सालवाबार treaty को sign किया था, फिर इंडिया ने 2007 में हमारा जो first research mission था, investigate करने के लिए atmospheric science और geology Arctic में जो हो रहा है, उन सब चीज़ों को हमने first 2007 में start करा था, फिर हमने 2013 में observer का status प्राप्त करा था Arctic Council से, तो हम जो है दीरे दीरे उजागर हो रहे हैं, और इंडिया क्या है, पहली developing country थी जिसने ऐसा करा था, except China, China को छोड़ के, so अब next यहाँ पे discuss किया गया है कि 2004 में हमने multi sensor mood observatory भी खोली थी सालवा बोर्ड में, 2016 में हमने atmospheric laboratory भी खोली थी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंडिया कोई newcomer नहीं है इस region में, हम 1920 से लेके अभी तक यहाँ पे कुछ न कुछ न कुछ न कुछ न कुछ इनिशेटिव करते आए हैं, और इसी चीज़ को यहाँ पे editorial में discuss किया गया है, कि हमारा जो main focus है, वो क्या, इस station के साथ, Arctic station के साथ, यहाँ पे जो हमारे salva board है, वहाँ पे, कि यह जो glacier melt हो पर क्या देखने को मिलता है, इसमें इंडिया का सबसे बड़ा interest है, इसी लिए जो हमारा interest है, वो Norway में है, इस चीज़ को आपको समझने की जुरूरत है कि क्यों India interested है, क्योंकि हमारे जो internal interest है, वो खत्रे में है, क्यों खत्रे में है, क्योंकि अगर Indian monsoon जड़ा सा अपना Norway में अपना interest बढ़ा रहे है, इस चीज़ को यहाँ पर discuss किया गया है, तो यहाँ पर यह भी discuss किया गया है, कि हमारे इंडिया के अंदर ही जो हमारे academic है और जो policy communities है, इनकी अंदर ही कुछ ना कुछ मदभेद है, Arctic region को लेके, तो यहाँ पर discuss किया गया है, कि एक पक् strategy, clearly define करनी चाहिए, क्योंकि Arctic reason क्या है, वहाँ पर resources भी मिलेंगे, fossil fuel मिलेंगे, rare materials मिलेंगे, यह सारी चीज़े मिलेगी, तो हमें अपनी policy को है na, clearly define करना चाहिए, यह दोनों पक्ष बोलते हैं, तो यहाँ पर कहिना कि हमें pragmatic, जो practical approach होती है, उसको apply करने की जुरत है, इस च के उपर हमारा focus है, Norway और Norway के आसपास वाली country, जो उस region में हमारी help करेंगी, तो यहाँ पर collaboration की बात की गई, तो बताया कि Norway जो है, वो chair करता है, मतलब वहाँ पर जो chair है Arctic Council की, उसको head कर रहा है Norway, और Norway के साथ इंडिया की बहुती close tie है, और 1980 के अंदर हमने collaborate कर रहा था, Norway के सा इसका Arctic और Antarctic में जो climate change हो रहा है उसका, और इसका क्या impact करता है, South Asia के उपर, तो यह सारी चीज हमारी पहले सी collaboration में, 1980 से, अब यहाँ पर discuss किया गया है, कि जो इंडिया है, उसकी जो present policy है, आपको यह चीज जाना जरूरी है, कि इंडिया की क्या policy है, इस region को लेके, तो यहा clean industry में, मतलब हमें एक responsible stakeholder के रूप में उभर के आना है, जो sustainable हो सारी चीज है, इसलिए हमारा interest किया है, यह Arctic कंट्रियों के साथ है, तो यहाँ पर discuss किया गया है, कि Denmark हो गया, Finland हो गया, इसके साथ इंडिया का collaboration है, waste management को लेके, population control को लेके, renewable energy, green technology, means हम responsibly develop कर रहे हैं, इन जो Norwegian countries हैं, इनके साथ मिलके, यही इस editorial में basically discuss किया गया है, maritime transport हो गया, investment infrastructure, तो सब चीज क्या है, green economy की तरफ हमारा इशारा कर रहे है, और उसके लिए यह Norwegian countries हो हमारी help कर रहे हैं, इसको यहाँ पर discuss किया गया है, और editorial में discuss किया गया है, editorial के end में discuss किया गया है, कि हमारे कुछ 6 pillar है, ह हम अच्छे से समझेंगे और देखेंगे कि जो जो country हमारी मदद करेगी, वो हमारी सारी कोन है, friend है, जैसे कि Norwegian countries हमने देखा, Norway हो गया, Denmark हो गया, Finland हो गया, तो यहाँ पर जो हमारे 6 pillar है, वो क्या, कि हमें scientific research करनी है, इस reason में कि यहाँ जो change हो रहा है, इसका क्या consequences हमें देख activity, इस चीज़ के उपर भी हमें ध्यान देना है, यह हमारा चटा pillar है, पांचवा पिलर है, पांचवा पिलर है, governance और international corporation, जो कि हमने अभी देखा कि कैसे हम cooperate करें, यह हमारा कौन सा pillar है, 5th pillar है, और हमारा 6th pillar है, कि हमें nationally capacity built करनी है, तो यही हमारे 6 pillar है, Arctic policy को लेके, और इस 6 pillar के अंदर Norway हमारा सबसे अच्छा important partner है, इसी चीज़ को यहां पे discuss किया गया है, और Norway के साथ हमें tie-up बढ़ाने चाहिए, अपने interest को लेके, और उस world interest को लेके, इसी सारी चीज़ों को इस editorial में discuss किया गया है, जिसके साथ इंडिया ने अपना जो है first, जो winter का expedition है, Arctic Ocean में, और सबसे पहले हम discuss करेंगे, first question, तो जैसे मैंने कल आप से बोला था कि जो हमारी Vienna Convention और Diplomatic Relations है, जो कल editorial आया था, हमने बोला था कि हम इसे prelims के question के तुरू discuss करेंगे, so first question वही है, यहां पे discuss किया गया है, कि यह जो convention है, Diplomatic Relations वाली, यह adopt की गई थी, UN Conference और Diplomatic Intercourse and Immunity, जो कि Vienna में held हुई थी, तो क्या यह statement सही है, बिलकुल सही statement है, इसको UN में, UN Conference और Diplomatic Intercourse and Immunity held at Vienna, यहां पे adopt किया गया था, अब next जो statement है, वो क्या है, कि total 193 जो countries है, इसके अंदर include है, including India, तो आपको समझना चाहिए, कि India ने भी यह जो हमारा Diplomatic Relations है, इसको sign कर रखा है, rectify कर रखा है, तो यह जो second statement है, यह भी सही है, third statement देखते हैं, sorry, third statement है, कि इस जो convention है, Diplomatic Relations, जिसमें India भी इसका rectify कर रखा है, इसके अंदर जो diplomats है, उनको हम कुछ exemptions देते हैं, law के अंदर, taxes के अंदर, जो host country है, कि जैसे, let's say, US का कोई diplomat है, वो इंडिया में आता है, तो उसको कुछ exemptions मिलती है, तो यहाँ पे आपको एक बार article 14 देखना चाहिए, कि हमने previous, हमने question भी discuss किया था इसका, कि जो article 40 है, उसके अंदर constitutional exemptions होते हैं, तो यहाँ पे क्या है, आप देख सकते हैं, यह constitutional exemptions नहीं, यह हमारी convention, international जो हमने treaty sign करी है, इसके अंदर exemptions है, वो भी article 40 के exemptions के अंद आते हैं, कि diplomat होता है, उसको immunity होती है, इंडियन law से, arrest वगरा से, तो यह क्या है, कि यह third statement भी फिर तो सही हुई, तो इसका answer क्या हुआ, हमारा only three options are right, तो हमारी जो तीनो statement है, वो सही है, तो आयोप आपको यह समझ आयोगा, बीना convention के अंदर ही, जो हमारी diplomats होते हैं, उनक often news में था, कल की news में था, तो यहाँ पे पूछा गया, कहाँ पे है यह Aetna volcano, तो Aetna volcano में basically क्या हो रहा था, कि गोल गोल जैसे छले होते हैं, वो वहाँ वोलकैनो से, उसके creator से निकल रहे थे, तो इसलिए वो news में था, और आपको पता होना चाहिए, कि जो Aetna volcano है, वो Italy के अंदर है, Italy के अंदर कहाँ पे है, Sicily में है, Italy के अंदर, तो वहाँ पे वो जो vortex ring, जिसे मैंने अभी बोला, छले से निकल रहे थे, वहाँ के, तो उसे कहते हैं, vortex ring, वो निकल रही थी, वहाँ से, और यह जो छले थे, यह वाटर वेपर से release हो हैं, उसके vent से, तो इसी statement दे रखी है, तो यह कल के newspaper में था, और यह आपको समझना चाहिए, कि important है जो news में आता है, तो जो first statement है, वो क्या दे रखी है, कि यह critically endangered category में आता, IUCN red list की, so यह जो first statement है, बिल्कुल सही है, जो हमारा black soft turtle है, IUCN ने एक बार इसको extinct भी कर दिया था, कि यह extinct हो चुका है, ल turtle, तो critically endangered तो वो है, तो पहला statement सही है, second statement है, कि यह जो turtle है, इसकी पूजा की जाती है, इसको विश्नु का अफ़तार माना जाता है, हमारे हिंदू सिस्टम के अंदर, तो यह second statement है, यह भी सही है, जो कि हमारे pond के अंदर यह पाता है, कि आपने देखा था, विश्नु जी का कच्छ अफ़तार भी हुआता, तो वही यह क्या है, black soft shell turtle है, c statement जो यहाँ पे पूची है, वो क्या, कि यह जो freshwater turtle है, सिफ इंडिया के अंदर पाता है, तो इस statement के उपर आपको ध्यान देने के ज़रुत है, और आप बताइए कि क्या सिफ यह इंडिया के अंदर पाएगा, तो यह जो statement है, यह wrong है, यह सिफ इंडिया के अंदर नहीं पाता है, यह जो हमारी neighboring countries है, जैसे बंगलादेश, यहाँ पे भी मिलता है, तो यहाँ इसका answer क्या हुआ, यह और भी सिफ दो statement यहाँ पे सही है, I hope आपको आज के editorial यह question समझ आएंगे, आज के discussion में बस इतना ही, thank you, thank you so much for today's discussion.